इस वर्ष इरान की मानावधिकार कारेकरता नर्गिस मुहमदी को साल 2030 के लिए शांती का नोबेल पुरसकार दिया गया। नर्गिस इरानी महिलाओं के लिए इरान की सरकार सी जोड़दार लड़ाई लड़ रही हैं। और इस समय वे जेल में हैं। उन्होंने अब तक 31 साल जेल में बिताए हैं। बता दें कि उन्हें कोडे भी मारे गए। नर्गिस मुहमदी ने इरान में मानवधिकारों को बढ़ावा दिया और सभी के लिए स्वतंतरता का समर्थन भी। बता दें कि पुरसकार देते हुए नोबिल कमेटी ने कहा कि नर्गिस को इसके लिए बड़ी निजी कीमत चुकाने पड़ी। मानवधिकारों को बढ़ावा देने और स्वतंतरता की समर्थन की जिद में उन्हें तेरा बार जेल जाना पड़ा और इतना ही नहीं पांच बार वे दोशी भी ठहराई जा चुकी हैं। मागरिकों के हित अधिकार की बात करने वाली नर्गिस मुहमधी को जब वर्ष 2030 का नोबेल शांती पुरसकार दिया गया तो समय वे जेल में ही थी। मांग की। इस प्रदिशन में लाखों की तादाद में इरानी लोगों ने हिस्सा लिया था। बता दें कि नर्गिस मुहमधी पर इरानी पुलिस ने इरान सरगार के खिलाफ दुश प्रचार करने का भी आरूप लगाया है। इरानी सरकार ने प्रदिशन कारियों पर जम कर अत्याचार किया और 500 से ज़्यादा प्रदिशन कारी मारे गए। इसके अलावा हजारों की तादाद में लोग घायल हो गए। करूरता का आलम ये रहा कि कई लोगों की आँख रबर की बुलिट लगने से खराब हो गई। पहले भी बताया लगातार दुष्ट प्रचार का आरूप लगाया वे डिफेंडर ओफ यूमन राइट सेंटर के उप्रमुक हैं। अपने आप में बड़ा दिल्चस्प रहा ये पल जब जील में रहते हुए ही नर्गिस को नोबेल शान्ती के पुरसकार से सरवुच्छ पुरसकार से सम्मानित किया गया।